ब्रॉट तो यू बाइ टेक्नो स्पार्क 20 सीरी स्मार्टफोन्स करीब दो महिने पहले की बात है चंडीगर मेर चुनाओं को लेकर जो घमासान छिडा उसकी शक्लब देश की राजधानी दिल्ली में भी देखी जा रही है विवाद वही है जो दिल्ली के बीते साल के मेर चुनाओं में था जिसकी वज़ा से मामला सुप्रीम कोड तक चला गया उस बार भी वज़ा पीठा सीन अधिकारी की न्यूकती थी इस बार भी वज़ा वही है उस बार विवाद के केंडर में दिल्ली के लजी थे इस बार भी वही है अब क्या है वो वज़ा आखिर दिल्ली के लजी ने CM को लेकर अपने नोट में ऐसा क्या लिख दिया कि मेर चुनाओ टल गया पुरी जानकारी आपको विस्ताद से हम बताते हैं दरसल चुनाओ आयोग की हरी जंडी मिलनी के बार मेर चुनाओ की गेंड LG के हाथ में थी क्योंकि पीठा सीन अधिकारी की न्यूकती को लेकर जो फाइल LG के पास मन्जूरी के लिए भेजी गई उसे बिना साइन किये LG ने मुख्य सचिब को लोटा दिया LG ने फाइल वापस लोटाते हुए लिखा मुख्य सचिब ने पीठा सीन अधिकारी की न्यूकती का प्रस्ता 22 अपरेल को मुख्यमंत्री को भेजा था मुख्यमंत्री जेल में हैं और पीठा सीन अधिकारी की न्यूकती के लिए अपना इन्पुट देने में असमर्त रहे इस से भ्रम और अनिश्चिता से भरी स्तिथी पैदा हो गई है क्योंकि कानोन इस पस्ट रूप से कहता है कि किसी निर्ने पर पहुचने में मुख्यमंत्री के विचार महत्पूर है मुख्यमंत्री की अनुशंसा के अभाव में पीठा सीन अधिकारी के लिए धाई सो पारशदों के नाम सौपे गए है हालकि स्तिथी जटिल और मुख्यमंत्री की भागिदारी के बिना आगे बढ़ने से कानूनी और समवैधानिक विसंगतियां पैदा हो सकती है मुख्यमंत्री की तरफ से कोई जवाब ना मिलने की स्थिथी में पीठा सीन अधिकारी की नियुक्ती के लिए एड्मिनिस्ट्रेटर के तौल पर अपनी शक्ति का उप्योग करने को मैं सही नहीं समझता हूँ मौजूदा मेर और डिप्टी मेर अगले मेर चुनाव तक पर पर बने रहेंगे तो ही आपको याद होगा कि दिल्ली सरकार की यूडी मिनिस्टर सौरभाल दुवाज ने दिल्ली के मुख्य सचिव पर पीठा सीन अधिकारी की नियुक्ती की फाइल बिना उन्हें भेजे सीधे LG के पास भेजने का आरोप लगाया था इसे लेकर भी LG ने अपने नोट में लिखा मंत्री ने भी उनके पास पीठा सीन अधिकारी की नियुक्ती की फाइल भेजी थी और वही बात कही थी जो CM आफिस ने अपने नोट में कही थी स्वास्त मंत्री पीठा सीन अधिकारी की नियुक्ती को लेकर अब निराधार आरोप लगा रहे है यह उचित नहीं है तो कुल मिलाकर बात यह है कि मेर चुनाओ अर्विंद के जिरिवाल की सरकार और LG के बीच जगले की बली चड़ गया जेल में रहते CM को कोई फाइल भेजी नहीं जा सकती और LG कह रहे हैं कि बिना CM की राय के वो पिठासीन अधिकारी नियुक्त नहीं कर सकते अब पिठासीन अधिकारी के बिना चुनाओ हो नहीं सकता वो बात अलग है कि पिछले मेर चुनाओ में LG ने बिना CM की सला के ही पिठासीन अधिकारी को नियुक्त कर दिया था जिसके बाद काफी बबाल हुआ और मामला सुप्रीम कोट तक चला गया था प्यदो दिपोर्ट दिल्ली तर झाल सुप्रीम कोट प्याँ सुप्रीम कोटा प्याँ सुप्रीम कोट दिल्ली तर